हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग narration का जो पिछला वीडियो बनाए थे उससे आगे कंटिन्यू करेंगे दोस्त। पिछले सेशंस में हम लोग क्या सीखे थे कि डायरेक्ट से indirect करते हैं तो interrogative sentence कैसे करते हैं, एजर्टिव सेंटेंस कैसे करते हैं, imperative sentence करते हैं। आज हम लोग सीखेंगे कुछ imperative sentence का भी अलग-अलग टाइप का पार्ट्स होता है, उसको कैसे करेंगे direct to indirect. जैसे आप यहाँ देख सकते हैं हम लोग किसका किसका चेंज करना सीखेंगे, मतलब निगेटिव imperative sentence कैसे करेंगे। अगर नॉर्मल जो सेंटेंस निगेटिव होता है उसको तो हम लोग निगेटिव नॉर्मल तरीके से कर लेते हैं, नॉट लगा देते हैं, हम लोग का हो जाता है indirect में। लेकिन जब ये निगेटिव इंपरेटिव होगा तो कैसे चेंज करेंगे, emphatic imperative होगा। ध्यान दीजिएगा, ये सब इंपरेटिव का ही पार्ट है। इंपरेटिव को अलग-अलग तरीके से हम लोग इंडिकेट करते हैं, यहाँ ध्यान देना है। Emphatic imperative होगा तो कैसे चेंज करेंगे, interrogative imperative होगा तो कैसे चेंज करेंगे। देख रहे होंगे इंपरेटिव का ही इतना सारा पार्ट चल रहा है दोस्त, अलग-अलग तरीके से यूज करते हैं और अलग-अलग तरीके से उसको बनाते हैं। उसके बाद imperative start with let, जब imperative sentence ही रहेगा लेकिन let से स्टार्ट होगा तो कैसे बनेगा दोस्त, यहाँ ध्यान देने वाला बात है, ठीक है, इसको समझना है अपने को। ऑप्टेटिव सेंटेंस, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, तब जाकर हम लोग को लगेगा कि हाँ हम लोग थोड़ा बहुत direct to indirect सीखे हैं दोस्त। ऐसा नहीं है कि हम लोग विद्वान हो गए, हम लोग बस उसी रास्ते पे हैं जिसपे कि हम लोग का पकड़ थोड़ा बेहतर होगा। कोई भी इंसान प्रखंड विद्वान तो हो नहीं सकता दोस्त, बस हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग काम बस निकलता चले, कोई काम ना रुके, इतना ही हम लोग को ज़रूरत है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके सीखते हैं दोस्त। हम एग्जाम्पल यहाँ लिखेंगे, आपको बताएंगे, एक एक करके सब समझाते चले जाते हैं दोस्त, ध्यान से देखिएगा। अगर निगेटिव इंपरेटिव रहे तो कैसे बनाएंगे। सबसे पहला जो इसका रूल होता है, रूल तो कुछ होता नहीं है दोस्त, हम बार बार आपको बोलते हैं रूल तो कुछ होता नहीं है, बस अपना अंडरस्टैंडिंग के लिए, बस for the sake of saying कि yes there is rule, if you find this kind of sentence just do it like this, okay, this is the only thing, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता बाबू। चलिए, निगेटिव इंपरेटिव रहेगा तो कैसे काम करेंगे इसका। सबसे पहला हम एक सेंटेंस देते हैं, उसके बाद आपको समझाते हैं, कोशिश कीजिएगा समझने का। जैसे, अ, पहला सिखा रहा है दोस्त, ये वाला, ये वाला हम लोग बात कर रहे हैं। इसमें कैसा सेंटेंस रहता है, जैसे मान लेते हैं, अ, इसको मैं से लाइन ड्रॉ कर देते हैं, अब ठीक रहेगा। राम से टू मी, अब आगे क्या लिखा रहेगा, don't pluck flowers, मान लो ऐसा लिखा रहे, don't pluck flowers, ऐसा रहेगा। मतलब क्या हुआ, राम ने मुझसे कहा फूल मत तोड़ो, फूल मत तोड़ो। इंपरेटिव में क्या होता था, हम लोग इंपरेटिव में क्या लगाते थे, ऑर्डर से बनाते थे, याद होगा, कमांड से बनाते थे। आपको एक मेजर चीज क्या सिखाए थे आपने पुराने वीडियो में, आप एक बार जरूर याद कर लीजिएगा, जाके देख लीजिएगा जहां हम लोग narration शुरू किए थे, कि जो रिपोर्टिंग वर्ब होता है वो कैसे चेंज होता है, याद होगा आपको। सबसे पहला वीडियो में यही हम आपको सिखाए थे कि जो रिपोर्टिंग वर्ब होता है क्या करते हैं उसको, ये रिपोर्टेड स्पीच के अर्थ के हिसाब से चेंज करते हैं। That's all, this is the only thing which is required while changing direct to indirect, simple. मतलब इसका जो अर्थ होता है इसके हिसाब से इसको चेंज करते हैं। This is the only rule, ये सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, बस अपना समझना है बाबू। तो क्या होगा, इसका अर्थ क्या बोलता है, फूल मत तोड़ो। हम आपको आज्ञा भी दे रहे हैं, ए फूल नहीं तोड़ दो, ओह वहां मत जाओ, ओह बोर्ड में मत लिखो, ओ यहां गंदा मत फेंको, अरे यार क्या गंदा फेंक दिया तू। देखिए ये सब क्या है, एक तरह का ऑर्डर ही तो है। तो ऑर्डर किसमें आता है, इंपरेटिव में। तो हम लोग imperative sentence है, लेकिन कोई काम को करने से मनाही की जा रही है, मना किया जा रहा है, तो ये निगेटिव हो गया। यानी दो चीज हो गया, ऑर्डर भी हो गया और निगेटिव भी हो गया, ये दोनों चीज हो गया, निगेटिव इंपरेटिव हो गया। अब इसको चेंज करने के लिए क्या करेंगे, इसमें दोस्त रिपोर्टिंग वर्ब को कैसे चेंज करते हैं, तो रिपोर्टिंग वर्ब को, रिपोर्टिंग वर्ब को किसमें चेंज कर देंगे आप, अगर निगेटिव है तो ये ऑर्डर से भी बन सकता है, ध्यान दीजिएगा, ऑर्डर से भी बनेगा, इंपरेटिव है तो बनेगा ही, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। अब एक बन सकता है फॉरबिड से। अब फॉरबिड आप याद रखिएगा, जिससे टेंस लगाइएगा तो प्रेजेंट है तो फॉरबिड, पास्ट है तो फॉरबिड, ठीक है, पास्ट है तो फॉरबिड, जैसा आपको टेंस रहेगा उसके हिसाब से आपको चेंज कर देना है, बस यही। और यहां पर इन्वर्टेड कॉमा को टू में बदल देना है, इन्वर्टेड कॉमा को किसमें बदल दीजिएगा, टू में, बाकी जैसे है वैसे बना देना है, बस यही दो ठो पॉइंट है, एक पॉइंट दो पॉइंट, बस और कुछ नहीं है बाबू, ये दो पॉइंट याद रखिएगा, हो गया। ये पहला का, ये जो पहला सेंटेंस था इसके लिए था, बस इतना कर दीजिए, अपने आप बन के तैयार हो जाएगा। जैसे करके दिखाते हैं आपको, ये डायरेक्ट में है, इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो कैसे बनेगा, अब देखिए हम दोनों से बना के दिखा देते हैं, फॉरवर्ड से भी ऑर्डर से भी। पहले फॉरवर्ड से बना देते हैं दोस्त, राम Forbade me to pluck flowers. बस फॉरवर्ड का मतलब होता है मना करना। फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है? मना करना। ऑर्डर का मतलब आज्ञा देना, फॉरवर्ड मतलब मना करना। तो राम ने मुझे फूल तोड़ने से मना किया। इसका हिंदी कैसे होगा? इस वाक्य का हिंदी, राम ने फूल तोड़ने से मुझे मना किया। राम ने फूल तोड़ने से मुझे मना किया। इस वाक्य का एग्जैक्ट हिंदी यही होगा दोस्त, इस वाले वाक्य का एग्जैक्ट हिंदी यही होता है। और इसे क्या होगा? राम ने मुझसे कहा फूल मत तोड़ो। ये वाला वाक्य का, ऊपर वाले वाक्य का हिंदी ऐसे होता है, ठीक है। इसके एक तरीके से और बना सकते हैं। अब ऑर्डर से एक बार बना देते हैं दोस्त, ऑर्डर से ध्यान दीजिएगा, इसको और करके लिख देते हैं राम ऑर्डर्ड, क्योंकि पास्ट टेंस है ना बाबू, तो पास्ट में ऑर्डर्ड लगा दिए। राम ऑर्डर्ड मी क्या, अब जब ऑर्डर से बनाएंगे तो यहां टू के जगह not to लग जाएगा, टू के जगह पर not to करके बनाएंगे, निगेटिव वर्ड है ना दोस्त, not to करके बनाएंगे। Ram ordered me not to pluck flowers. अब ख्याल यहां पर देखिए फॉरवर्ड, देखिए एक साथ दो निगेटिव वर्ड तो यूज नहीं कर सकते बाबू, यहां फॉरवर्ड तो ऑलरेडी निगेटिव है तो हम यहां नॉट नहीं लगाए। और यहां पर ऑर्डर क्या है, पॉजिटिव वर्ड है, तो हमको निगेटिव सेंटेंस है ना बाबू, तो निगेटिव हमको एक ठो और लगाना था, तो हम उसके जगह पे नॉट लगा दिए। दिमाग में जा रहा है दोस्त? चलो ठीक है। अब आप बोलेंगे सर इस वाक्य का एग्जैक्ट हिंदी क्या होगा, तो हम इस वाक्य का एग्जैक्ट हिंदी लिख देते हैं। देखिए दोस्त, हम बार बार आपको हिंदी क्यों बताना चाहते हैं, बिकॉज जब तक आप हिंदी बेहतरीन तरीके से नहीं सीखेंगे आपकी इंग्लिश बेहतरीन नहीं हो सकती। ऐसा क्यों नहीं हो सकता? Because English is not your mother tongue. The very basic thing is that English आपका मदर टंग नहीं है। इसलिए आप यही वाला बात जाके अंग्रेज को बोलेंगे तो अंग्रेज को तो यार उसको हिंदी का ह नहीं पता है, but they are very well you know, तो उसके लिए कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है। There is no word for them. So what we have to understand what we are going to learn. इसका हम लोग एग्जैक्ट हिंदी कैसे सीखेंगे? Ram not to pluck flower, Ram ने फूल नहीं तोड़ने की फूल नहीं तोड़ने की मुझे आज्ञा दी। देखिए, आप इसको बहुत तरीके से लिख सकते हैं। राम ने मुझे फूल नहीं तोड़ने के लिए आज्ञा दी, राम फूल नहीं तोड़ने की मुझे आज्ञा दी, आ, मुझे राम ने फूल नहीं तोड़ने को कहा। किसी भी तरह से आप लिख सकते हैं, आप किसी भी तरीके से बोल सकते हैं इस वाक्य को, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, यहां तक क्लियर हो गया दोस्त। अब इसी में एक अलग-अलग तरह का वाक्य हो सकता है, एक अलग वाक्य आप चाहे तो यहां पर लिख देंगे राम सेड टू मी या teacher said to students don't make a noise in the class. क्या लिख देंगे, बस सिंपल एक ठो लिख देते हैं, टीचर सेड टू स्टूडेंट्स क्या, don't make a noise in the class, don't make a noise in the class. Class में हल्ला मत करो बच्चा। अक्सर सर जी लोग आके क्लास में ऐसे बोलते हैं, ए, हल्ला नहीं करो, शांत बढ़ो, यही बात है। तो don't make a noise in the class, इसका कैसे बनाएंगे, ये डायरेक्ट है, इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो कैसे बना देंगे, हम फॉरवर्ड से बना रहे हैं दोस्त, आप ऑर्डर से भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Teacher forbade students to make a noise in the class, ठीक है। अगर इसी को चाहे तो ऑर्डर करके बोलें, ठीक है भैया, ऑर्डर करके भी एक बार बना देते हैं, आपका मन खुश हो जाएगा। बना दिए, teacher ordered students not to make a noise in the class, ठीक है दोस्त, ये बन के तैयार हो गया। अब हम लोग इस तरह से जो भी सेंटेंस आएगा आप लोग बना लीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा जो आपके पास किताब होगी। अब हम लोग इम्फैटिक बनाते हैं दोस्त, ठीक है, ठीक है। emphatic imperative क्या होगा आप समझने की कोशिश कीजिए। emphatic imperative का मतलब, इम्फैटिक का मतलब क्या होता है, किसी चीज को जब हम लोग जोर देकर बात करते हैं, एम्फेसाइज करते हैं, तो उसको हम लोग इम्फैटिक बोलते हैं। जैसे आपके घर में आपके चाचा जी आते होंगे, आपकी मौसी आती होंगी, फूफा आते होंगे, घर में कोई भी गेस्ट आता होगा, आपके अंकल आते होंगे, तो आप क्या बोलते हैं, चाचा जी कल जरूर आइएगा।
दोबारा जरूर आइएगा। अरे बैठिए ना, एक कप चाय पी के जाइए। नहीं नहीं नहीं, बैठिए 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 बैठिए। हम लोग क्या करते हैं, उनको जोर देकर जबरदस्ती बैठाते हैं और उनको बोलते हैं कि एक कप चाय पी के जाइएगा, कल जरूर आइएगा, कल हमारे यहाँ पूजा है, ऐसा है वैसा है, कल जरूर आइएगा। मतलब क्या करते हैं हम लोग, जोर देकर उनको बोलते हैं, ठीक है। तो जब इस तरह का वाक्य होगा तो क्या होगा, देखिए आप बोले कि चाय पीकर ही जाइए, इसका क्या मतलब निकलता है? क्या आप उनको आज्ञा दे रहे हैं? नहीं, आप उनको रिक्वेस्ट कर रहे हैं। कल जरूर आइएगा भैया, आप प्लीज प्लीज कल जरूर आइएगा ना हमारे यहाँ। तो ये कल क्यों आइएगा भैया? आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मार रहे हैं, डरा, हाँ, कल आएगा नहीं ना, मार दूध थप्पड़ मारेंगे, ऐसा थोड़ी होता है। आप उनको रिक्वेस्ट कर रहे हैं, है? तो जब आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो जो emphatic imperative होता है ना, एक तरह का रिक्वेस्ट वाला सेंटेंस हो जाता है। समझ में आ रहा है? एक तरह से रिक्वेस्ट वाला सेंटेंस हो जाता है, इसलिए इसको इंपेरेटिव बोलते हैं। जैसे हम एक एग्जांपल देंगे, आपको फटाक समझ में आ जाएगा। जैसे you said to him do have a cup of tea, do have a cup of tea, मतलब क्या हो गया? तुमने उनसे कहा एक कप चाय जरूर पीजिए, जरूर पीजिए। इंफेटिक कर रहे हैं तो इंफेटिक का कंडीशन क्या होता है, वर्ब के पहले डू लग जाता है, डू डज डीड, ये तीन चीज लगता है। इससे क्या होता है, वाक्य जोरदार बन जाता है। जैसे आ, मैं पटना जाऊंगा मान लेते हैं, बोलते हैं, या मैं ये काम करूंगा, मैं दिल्ली जाऊंगा, मैं कलकत्ता जाऊंगा, ऐसा मैं जरूर जाऊंगा, I do go to Delhi. अगर हम ऐसे बोल देंगे तो मतलब मैं जरूर जाऊंगा दिल्ली, चाहे जो हो जाए, सूरज पूरब से पश्चिम हो जाए लेकिन मैं जरूर जाऊंगा, ऐसे टाइप का बात हो जाता है। मतलब बहुत जोरदार देकर आप बात बोलते हैं, emphatic sentence बना देते हैं इसको। तो अब इसमें क्या हो जाएगा, यहां पर इस सेकेंड वाला का बता रहे हैं, ठीक है, यानी कि टू, ये ये टू का देखिएगा, ये टू का टू कैसे बनेगा, तो यहां पर रिपोर्टिंग वर्ब को क्या कर दीजिएगा आप, रिक्वेस्ट में या इसको आस्क से, जैसे आपको मन करे वैसे बना दीजिएगा, रिक्वेस्ट से या आस्क से बना दीजिएगा, रिक्वेस्ट कर दीजिएगा या आस्क कर दीजिएगा, पहला चीज तो हो गया। और दूसरा, इन्वर्टेड कॉमा को टू में बना के बना दीजिएगा, बस हो गया आपका काम खत्म। क्लियर? अब इसका करके बना के देखा जाए, चलिए बना दिया जाए दोस्त। इसको कैसे बनाएंगे, you सेड टू की जगह पे हम रिक्वेस्ट लगा दें, चलिए रिक्वेस्ट लगा देते हैं। यू रिक्वेस्टेड हिम। अब इसमें क्या होगा, जो ये वर्ड है ना डू, इंफैटिक वर्ड को हटा देते हैं। यहां एक चीज और लिख देते हैं, इंफैटिक वर्ड को हटा देते हैं, इसका जरूरत ही नहीं है हमको, there is no need of it, इसका कोई काम नहीं है, बेकार खचड़ा है, just for the sake of कि आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं इसलिए ये वर्ड का यूज किया गया है। एंड, uh, फॉर दैट वर्ड आपने क्या करा, you have already used request, ठीक है, दिस वर्ड को आपने पहले यूज कर लिया, सो इस वर्ड का कोई अब काम यहां बचा नहीं है। So what we do, we just leave it. तो यू रिक्वेस्टेड हिम अब to have a cup of tea, आपने एक कप चाय लेने के लिए उन्हें रिक्वेस्ट किया। इसका हिंदी कैसे बनाएंगे, आपने एक कप चाय उन्हें पीने के लिए रिक्वेस्ट किया। मतलब रिक्वेस्ट करना मतलब हम लोग क्या करते हैं रिक्वेस्ट को, रिक्वेस्ट को हिंदी में क्या बोलेंगे दोस्त, रिक्वेस्ट किए, प्रार्थना किए, जो भी। अब प्रार्थना हम लिख दे रहे हैं भैया, बड़ी बढ़िया वर्ड नहीं है बट हम फिर भी लिख देते हैं। प्रार्थना को तो प्रे बोलते हैं ना, ये सही नहीं है बट आप सही वर्ड यूज कर लीजिएगा। प्रार्थना हम लिख दिए, ठीक है, प्रार्थना का मतलब प्रे होता है, ठीक है, इसलिए हमको नहीं इसका हिंदी या ध्यान में आ रहा है, इसलिए ये वर्ड आप लिख लीजिएगा प्रार्थना, ठीक है। यहाँ पर हम रिक्वेस्ट किया लिख देते हैं ऐसे ही, ठीक है, ऐसे हम लोग इसका हिंदी निकालेंगे दोस्त। एक वाक्य, एक वाक्य और ले लेते हैं। Sita told Radha, Sita told Radha do come tomorrow, do come tomorrow मतलब सीता ने राधा कहा कल जरूर आना, ठीक है, कल जरूर आना। इसको इनडायरेक्ट बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, सीता। अब देखिए इसको आस्क से भी बना सकते हैं, हम इसको आस्क से एक बार बना के दिखाते हैं, रिक्वेस्ट ही बनेगा, हाँ, और हम दोनों लिख देते हैं इसको, ठीक है, ताकि आपको समझ में आए कि दोनों से भी बन सकता है। आस्क से बन जाएगा, रिक्वेस्टेड से बन जाएगा। जब कुछ समझ में नहीं आया ना भैया, एक चीज याद रखिएगा, जब कुछ भी दिमाग काम करना बंद कर दे कि अब क्या करें क्या ना करें, तो टोल्ड भी एक बहुत बढ़िया एक शब्द है, वो आपका काम कर जाता है। That is not wrong. Told से भी बना सकते हैं। जब दिमाग एकदम काम करना बंद कर दे, एकदम फ्यूज हो जाए दिमाग, तब टोल्ड भी लगा लीजिएगा। ये एकदम रेयर केस है, ये एकदम रेयर केस है, ठीक है, गलती नहीं होगी, लेकिन लेकिन यूज ऐसा नहीं कीजिएगा। हम ऐसा क्यों बता रहे हैं आपको, यूज नहीं कीजिएगा, क्योंकि जब आपको अर्थ पता चल ही रहा है तो वैसा वर्ड लगाइए ना। जब यहां से अर्थ बिल्कुल पता ना चले तब लास्ट में टेल टोल्ड लगाना शुरू कर दीजिएगा। जब अर्थ पता ना चले आपको तो ऐसे ही सब जगह नहीं बना दीजिएगा। बोलेगा सर हमको तो पता ही नहीं चल रहा था, मतलब आप गधा हैं। जब पता ही नहीं चल रहा है इसका मतलब क्या, क्या मतलब निकल रहा है, हम गधा हैं कि हमको पता नहीं चलेगा, हम यहाँ पढ़ रहे हैं हमको पता नहीं चल रहा है कि इसमें क्या मतलब निकल रहा है। Please please come to me लिखा रहेगा तो हम बोलेंगे सर हमको पता नहीं चल रहा है कि क्या वर्ड है, प्लीज लिखा हुआ है तो समझ लीजिए रिक्वेस्ट है। और जब कोई सेंटेंस ऐसा लिखा रहे कि जहां पर आपका दिमाग काम नहीं कर रहा है, आपको अर्थ समझ में नहीं आ रहा है, तब ऐसा काम कीजिएगा। एकदम क्लियर, कहीं पर भी कोई किंतु परंतु नहीं है दोस्त, ठीक है। जब तक समझ में आए कोई गलती नहीं कीजिएगा, जब तक समझ में आ रहा है कोई गलती नहीं होना चाहिए। यहां से डू खत्म हो जाएगा, टू कम टुमारो क्या बदल देंगे, क्या बदलेंगे, following day, following day, next day, जैसे आपको मन करे वैसा आप लिख दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Radha asked, Sita asked Radha to come following day, Sita requested Radha to come following day या नेक्स्ट डे, जैसा भी आपको मन करे इसको लिख सकते हैं। जब जो आपको समझ में आता है बेहतर उससे आप यूज कर लेंगे। राधा ने कल आने के लिए कहा, उसको बोला, उसको रिक्वेस्ट किया, जैसा भी आप बोलेंगे इसका मतलब निकल जाएगा, ठीक है। अब हम लोग, आपके पास जो बुक होगा दोस्त, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी किताब से पढ़िए, सब किताब अच्छा होता है, कोई किताब खराब नहीं होता, ठीक है। आपके पास जो किताब होगा उस किताब से इसको थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिएगा, दो चार दस सेंटेंस को बना लीजिएगा। कोशिश कीजिएगा हिंदी जरूर लिख लें, दो चार का हिंदी जरूर लिखिएगा, आपको थोड़ा अच्छा लगने लगेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। अब हम लोग अगला वाक्य पढ़े दोस्त, इसको इरेज कर दिया जाए, ठीक है। थर्ड सेंटेंस देखते हैं, interrogative imperative sentence. Interrogative imperative का मतलब क्या हो गया दोस्त, एक ऐसा वाक्य होगा जो इंटेरोगेटिव मतलब क्वेश्चन जैसा होगा और इंपरेटिव होगा मतलब जिसमें हम लोग या तो रिक्वेस्ट कर रहे होंगे, या तो कमांड कर रहे होंगे, या तो ऑर्डर दे रहे होंगे, इस तरह कोई बात होगा। तो एक वाक्य पहले देखते हैं, उसके बाद हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो वाक्य कैसा हो सकता है, यू डायरेक्ट है, यू सेड टू राम। अब क्या बोलेंगे इसको, हमको interrogative sentence भी चाहिए, इसमें क्वेश्चन भी चाहिए, ठीक है। इसको कैसे लिख सकते हैं, will you shut the door please. एक ऐसा वाक्य रहे आपके सामने में, देखिए कितना सारा चीज हो गया। विल यू कहा गया, क्वेश्चन लग गया, हाँ? प्लीज लगा दिए तो रिक्वेस्ट भी कर दिए, दोनों तरह का वाक्य हो गया। इसी वाक्य को हम लोग ऐसे भी लिख सकते थे, इसी वाला वाक्य को हम लोग ऐसे भी लिख सकते थे। देखिए हम जगह छोड़ के लिख रहे हैं इसको, ठीक है, यहां डायरेक्ट लिख के हम जगह छोड़ दे रहे हैं। मान लो यही वाला वाक्य है, you said to Ram shut the door, shut the door. अब बताइए दोनों वाक्य में क्या अंतर है? दोनों वाक्य तो एक ही जैसा है, कोई अंतर थोड़ी है, खाली इसमें एक ठो प्लीज लगा है, इसमें प्लीज नहीं लगा है, तो यही अंतर आ गया बस। तो इसमें करेंगे क्या दोस्त, रिपोर्टिंग वर्ब, ये तीसरा नंबर है, हाँ ये तीसरा नंबर है, तीन नंबर लिख दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। थर्ड सेंटेंस जो है, रिपोर्टिंग वर्ब को क्या करेंगे भैया, ध्यान दीजिएगा, रिपोर्टिंग वर्ब को क्या करना है, रिपोर्टिंग वर्ब को, यहां रिपोर्टिंग वर्ब को क्या कर देंगे आप, आस्क में, ऑर्डर में, रिक्वेस्ट में, जैसा सेंटेंस वैसा बना देंगे, कुछ नहीं करना है, बस यही जो हम लोग का फेवरेट काम है। क्या, रिपोर्टेड स्पीच का अर्थ के हिसाब से रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करना, ये हम लोग का फेवरेट रूल है दोस्त, हमेशा सही करेंगे। रिपोर्टेड स्पीच के अर्थ के हिसाब से रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करेंगे, यानी सेट टू को बदल देंगे आस्क में, ऑर्डर में या रिक्वेस्ट में। क्लियर है? अगला, इस तरह का जो सेंटेंस है, सेंटेंस में जो शब्द है, सॉरी, ये तो हो गया पहला। दूसरा, विल यू प्लीज, इस तरह का जो भी शब्द होता है इसको क्या कर दीजिएगा, हटा दीजिएगा, हटा दीजिए, जरूरत ही नहीं है इसकी, हटा दीजिए, हटा दीजिए उसको, कोई काम का नहीं है, बेकार है। अगला क्या करेंगे, इन्वर्टेड कॉमा के जगह पे टू लगा के बना दीजिए, बस भैया इतना ही आपको काम है, बाकी काम खत्म। अब बना दिया जाए फटाफट। इनडायरेक्ट का देखिए, यू अब देखिए यहां पे आप आस्क से भी बना सकते हैं, रिक्वेस्ट प्लीज लगा हुआ है तो ध्यान दीजिएगा, कोशिश कीजिएगा रिक्वेस्ट से ही बनाए। आपको बार बार बोलते हैं वाक्य का अर्थ देखिए, उसके हिसाब से बनाइए। जब तक समझ में आ रहा है तब तक रूल को फॉलो कीजिए, जब नहीं समझ में आया तब गधा पचीसी कीजिए। जब तक समझ में आ रहा है कोई गधा पचीसी नहीं दोस्त, कोई गलती नहीं। सामने वाले टीचर को या सामने जो आपका बंदा है उसको ये फील ना होने दें कि आपको नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। आप अपना पोजीशन को हल्का क्यों करना चाहते हैं, गलती नहीं कीजिएगा, ठीक है दोस्त। यू रिक्वेस्टेड राम, इसको हटा दिए, इसको हटा दिए, तो क्या बचेगा, शट द डोर बचा, टू शट द डोर, बस बन गया। क्या हुआ भैया, रेडी है? देखिए यहां पर भी वही बनेगा, indirect बनाएंगे यू। अब यहां देखिए प्लीज कहीं नहीं लगा है तो आपके पास खुला ऑप्शन है, you may use anything, you can use order, you can use request, दोनों आपका सही है। यहां नाम लगाइए टू शट द डोर। आप दोनों में से कोई भी तरीका फॉलो कीजिए, आप ऐसे भी बना सकते हैं और ऐसे ही बना सकते हैं। यही वाला वाक्य को ऐसे भी लिखा जा सकता था, बट क्या है यहां पर, क्या आप दरवाजा बंद कर देंगे प्लीज। जैसे आप किसी को एक्स्ट्रा पोलाइट हो कैसे बोलते हैं, घर बताए बाबू तनी बंद कर दो ना यार, बाबू तनी कर देना यार, एक कलम दे, देखो मेरा कलम दिया दे दो ना यार प्लीज। तो क्या दे, नहीं क्या दे, क्या तुम नहीं देगा, दे प्लीज प्लीज दे दो ना यार। तो ऐसे हम लोग जब बात करते हैं तो इस तरह का वाक्य होता है, और नॉर्मल बात करते हैं यार एक कलम दे दो ना वहां से उठा, तो ऐसे हम लोग बात करते हैं। तो इस तरह का वाक्य होगा। जब भी interrogative imperative होगा तो ऐसे ही काम करेंगे। सब आलतू फालतू जो वर्ड होता है उसको हटा देंगे, इन्वर्टेड कॉमा को टू में बना देंगे, और इसके अर्थ के हिसाब से आप देख लीजिएगा कि हमको प्लीज लगाने से काम और रिक्वेस्ट लगाने से काम हो रहा है कि ऑर्डर से काम हो रहा है कि आस्क से काम हो रहा है। यहां पर आप आस्क भी लगा सकते थे क्योंकि क्वेश्चन वाला सेंटेंस था, तो यहां पर आप आस्क भी लगा सकते थे। You asked Ram to shut the door, दोनों आपका सही है। क्यों? आप बोलेंगे सर यहां प्लीज लगा है तो रिक्वेस्ट भी सही होगा, और चूंकि विल यू क्वेश्चन है तो आप आस्क से भी सही होगा। ठीक है दोस्त, घर में प्रैक्टिस कीजिएगा, जो जो वाक्य मिले आपको थोड़ा एक आधा बनाते चलिएगा, आपको मजा आते जाएगा। ठीक है दोस्त, अब हम लोग अगला वाक्य देखेंगे, imperative start with let. अब हम लोग ये सीखेंगे imperative start with let. इसमें भी दो पार्ट में बनेगा दोस्त, let से भी दो तरह का वाक्य बनेगा। एक let से बनेगा जिसमें आप किसी को प्रपोज करते हैं, कोई काम करने के लिए प्रपोजल रखते हैं कि चलो ऐसा कर लिया जाए। एक में ऑर्डर हो सकता है, रिक्वेस्ट हो सकता है, आपका इच्छा हो सकता है, अलग अलग तरह से। तो हम दोनों को अलग अलग करके आपको समझाने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे अधिक लोग आपको यही सवाल पूछ के तंग करता है, हम इसी को हल करने का ट्राई करते हैं ताकि आप इजीली इसको समझ पाएँ और यूज कर पाएँ। लोग बोलता है बहुत कठिन है, बट कठिन नहीं है दोस्त, थोड़ा समझने की ज़रूरत है। पहले एक वाक्य देख ले, अब उसके हिसाब से फिर हम लोग सारा इसका जो भी सो कॉल्ड रूल्स सीखेंगे दोस्त। सबसे पहले क्या होगा, डायरेक्ट में देखते हैं, यू नहीं राम, राम क्या लिख दें, John, John said to me, क्या लिख दें, let us dance together, let us dance, <coughs> sorry दो, <coughs> सॉरी दोस्त, थोड़ा तबीयत बिगड़ा हुआ है दोस्त, डांस टुगेदर, ठीक है। जॉन ने मुझसे कहा चलो साथ में नाचते हैं, ठीक है। एक और वाक्य ले लेते हैं दोस्त, दोनों वाक्य को साथ में बनाएंगे, मजा आएगा। Ram said to Sita let them solve the sum, ऐसा वाक्य रहेगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, राम ने सीता से कहा उनको सवाल बनाने दीजिए, उन लोगों को सवाल बनाने दीजिए। जैसे स्कूल में जो सीनियर टीचर होते हैं क्लास में बच्चों को क्या बोलते हैं, अरे मैडम उन लोगों को बनाने दीजिए ना सबको, सब बच्चा लोग को पहले बनाने, तब आप बताइएगा उसको। Let them solve the sum, यहाँ let us dance together, इस तरह का वाक्य होगा। दोनों में क्या है, एक तरह का प्रपोजल टाइप का बात है, करने दीजिए ना उसको, यानी कि हम इनको एक प्रस्ताव दे रहे हैं, बात बोल रहे हैं कि इनको काम करने दीजिए, आपका शांत बैठिए ना। तो इस तरह का वाक्य में आप कैसे करेंगे, सबसे पहला यहां पर दोस्त आप वाक्य का अर्थ पहले समझेंगे, वाक्य का अर्थ क्या बोलता है, and then you have to use the word, that word is what, that word is nothing but propose. तो रिपोर्टिंग वर्ब को क्या कर देंगे, यह चौथा नंबर बना रहे हैं दोस्त, देखिएगा ये चौथा नंबर बन रहा है, तो ये चार नंबर का सारा काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको क्या कर देंगे, यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब को प्रपोज में कर देंगे, प्रपोज में कर दीजिएगा पहला काम। दूसरा काम क्या कीजिएगा, लेट को हटा दीजिएगा, लेट के जगह पर क्या लगा दीजिएगा, शुड लगा दीजिएगा।
Let के जगह शुड लगा दीजिएगा। इन्वर्टेड कॉमा के जगह पर क्या कीजिएगा, दैट लगा दीजिएगा। और बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है, समझने की कोशिश कीजिएगा। यहां पर जो ऑब्जेक्टिव केस में जो अस है, यहां देम है, इसको क्या कर दीजिएगा, नॉमिनेटिव केस में बदल दीजिएगा। ऑब्जेक्टिव केस, यहां पर एग्जांपल में हम अस और यहां देम लिख दे रहे हैं, ठीक है, या इस तरह का जो भी वाक्य होगा ईटीसी लिख दे रहे हैं, ठीक है। इसको आप नॉमिनेटिव केस में बदल दीजिएगा, नॉमिनेटिव केस में बदल दीजिएगा। जैसे अस को वी लिख दीजिएगा, देम को दे लिख दीजिएगा, और इसलिए हम इधर भी ईटीसी लिख के लिख छोड़ दे रहे हैं दोस्तों, ताकि आप समझ जाइएगा कि ऑब्जेक्टिव केस को नॉमिनेटिव केस में बदलना है। जैसे अस को वी में बदल देंगे, देम को दे में बदल देंगे, ठीक है। और वैसे ही जो भी शब्द लिखा रहेगा उसके हिसाब से यहां पर भी हम लोग बदलेंगे। क्लियर है? ठीक है दोस्त। अब देखिए किसको ऐसे ऐसे करेंगे, बस जो जो लिखा ना बस उसको खत्म कर देते हैं, बस वैसे लिख लिख के हम लोग काम हो जाएगा दोस्त। इनडायरेक्ट बनाए, अब लिखिए John proposed me, proposed me. अब देखिए सेट टू के जगह पर क्या करेंगे, रिपोर्टिंग वर्ब को प्रपोज कर दिए, पहला काम हो गया। इन्वर्टेड कॉमा को दैट लगा दिए, ये काम हो गया। अब अस को, अब लेट हटा देंगे ना, लेट के जगह सूट लगाना है। अब नॉमिनेटिव ऑब्जेक्टिव केस को नॉमिनेटिव बदल देंगे तो अस को बना देंगे वी। अब इन लेट को किसमें बदलना था, देखिए यहाँ सूट में बदलना था, we should. अब बाकी लिख दीजिए ना जैसे लिखा है वैसे ही, डांस टुगेदर। जॉन ने मुझे साथ में हम लोगों को, जॉन ने मुझे प्रस्ताव रखा हम कि हम लोग साथ में नाचना चाहिए। कैसे लिखेंगे इसका, जॉन ने मुझे प्रस्ताव, जॉन मुझे प्रस्ताव दिया, प्रस्ताव दिया कि हम लोग एक साथ, हम लोगों को, हम लोगों को एक साथ नाचना चाहिए। जॉन ने मुझे प्रस्ताव दिया कि हम लोगों को एक साथ नाचना चाहिए। अब यहां पर कैसे बन जाएगा भैया, ये देखिए राम, वैसे ही करेंगे। यहां पर प्रपोज भी लगा सकते हैं, रिक्वेस्ट लगा सकते हैं, ऑर्डर जैसे भी आप देख रहे हैं, लेकिन हम लोग को यहां पर लगाना क्या है, प्रपोज लगाना है दोस्त। ध्यान दीजिएगा, हम लोग प्रपोज लगाएंगे।
proposed Sita that. देखिए सेट टू को हम लोग प्रपोज में बना दिए, पहला काम कर दीजिए। इन्वर्टेड कॉमा को हम लोग को दैट में बनाना था, वो कर दिए। अब देम को कैसे बनाएंगे, दे में दे, लेट को शुड में, बाकी उतार दीजिए, सॉल्व द सम। मतलब राम ने सीता को प्रस्ताव दिया कि उन लोगों को समस्या को हल करने, हल करना चाहिए। They should solve the sum, उन लोगों को प्रॉब्लम को हल करना चाहिए। क्या लिखेंगे इसमें, राम ने सीता को, राम ने सीता को प्रस्ताव रखा, प्रस्ताव रखा कि उन लोगों को गणित को हल करना चाहिए, गणित को हल करना चाहिए। उन लोगों को यहाँ सम के लिए हम गणित लिख दिए हैं दोस्त, आपको जो मन करे आप वैसा वर्ड यूज करेंगे जो आपको अच्छा लगे। गण-, सम के लिए हम गणित लिख दिए हैं, को हल करना चाहिए, सॉल्व मतलब हल करना चाहिए, ठीक है। इस तरह से इसका हम लोग करके बनाएंगे। ये तो था प्रपोज से। अब इसका हम लोग विश भी लगा सकते हैं, प्रे भी लगा सकते हैं। अब उसका अलग तरह का वाक्य आएगा और उसको भी हम लोग बनाने भी सीखेंगे दोस्त। इसके बाद हम लोग क्या सीखेंगे, अभी स्टार्ट, अभी लेट का ही चलेगा, लेकेट का सेम चलेगा, लेट में ही चलेगा अभी, फाइव सिक्स नहीं दोस्त, फोर में ही अभी और चलेगा सेकेंड पार्ट, ठीक है। इसको इरेज करते हैं और आपको बताते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग कुछ वाक्य को लिखे हैं, ठीक है। ये वाक्य बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझने के लिए कि यहाँ पर लेट से जब वाक्य बनेगा और उसका अर्थ कैसा आएगा। उसका अर्थ अभी क्या बोले थे कि उसका अर्थ ऑर्डर के रूप में भी आ सकता है, प्रपोज के रूप में भी आ सकता है, परमिशन के रूप में भी आ सकता है और इच्छा यानी कि विश के रूप में भी आ सकता है। तो अब इसमें इसका अर्थ और भी आ सकता है दोस्त। इसके बाद हम लोग उसी की बारी होगी। हम लोग पहले प्रपोज देख लिए, अभी हम लोग यहाँ विश देखेंगे, उसके बाद इसका अर्थ और भी आता है। लेट का बहुत सारा यूज होता है दोस्त, हम लोग वो सब सीखेंगे करके। इसके बाद यहाँ देखिए, यहाँ पर प्रपोज है ना, प्रपोज तो हम लोग पिछले वाले में सीखे थे दोस्त। यहाँ पर प्रपोज के जगह पर आप क्या करेंगे, यहाँ पर यूज हो सकता है आपका ऑर्डर हो सकता है, विश हो सकता है, परमिशन हो सकता है, परमिशन हो सकता है दोस्त, कुछ भी हो सकता है। तो आपको क्या करना है, जैसा वाक्य का अर्थ होगा उसके हिसाब से आप देखेंगे। अगर ऑब्जेक्ट लगता है तो हम लोग ज्यादा यूज करते हैं, नहीं तो हम लोग विश का यूज ज्यादा कर देंगे। हम लोग क्या करेंगे, विश का यूज ज्यादा करेंगे। अब देखिए वाक्य हम पढ़ते हैं, उसका अर्थ देखिएगा। The boy said let me go out sir, लड़का ने कहा मुझे बाहर जाने दीजिए सर। कैसा लगा? अनुमति ले रहा है उनसे, परमिशन मांग रहा है, है ना। द लवर सेड, प्रेमिका ने कहा क्या, let her rest in peace, उसको प्लीज थोड़ा आराम करने दीजिए, शांति में आराम करने दीजिए। उसने अपनी इच्छा जताई, प्रेमिका ने अपनी इच्छा जताई। God said let there be light, भगवान ने कहा, भगवान कैसा कहे, भगवान इच्छा चाहे, let there be light, प्रकाश होना चाहिए। क्या हो गया, प्रकाश होना चाहिए। I said let him do what he likes, मैंने कहा उसे करने दो जो वो चाहता है। मैंने अपनी करने दो उसको जो वो चाहता है, तो मैंने आज्ञा दी उसको करने दो, रोको मत, काम को करने दो, let him do. He said let me help you, उसने कहा मुझे आपकी मदद करने दीजिए, मतलब उसने अपनी इच्छा जताई, इच्छा। I said let him not see me, मैंने कहा उसे मुझे नहीं मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए, हाँ, तो मैंने उसको आज्ञा दी। तो इस तरह से वाक्य का अर्थ निकलता है दोस्त। अब इसको जब हम लोग indirect में करेंगे तो क्या करेंगे, सेम चीज करेंगे। यहां पर रिपोर्टिंग वर्ब को ऑर्डर, विश, परमिशन में बदलेंगे। तो यहां पर चूंकि ऑब्जेक्ट नहीं है किसी में भी, तो हम लोग क्या करेंगे, विश से बना देंगे, let को शुड में बदल देंगे, इन्वर्टेड कॉमा को दैट बना देंगे, और ऑब्जेक्टिव को केस को हम लोग नॉमिनेटिव केस में जैसा है उसके हिसाब से बना देंगे। फटाफट इसका हम लोग indirect कर दे दोस्त। चलिए यहां क्या बनाएंगे, the boy. अब यहां पर चूंकि सेड हम लिखने जा रहे थे दोस्त, indirect में सेड नहीं लिखेंगे, हम लोग क्या करेंगे, विश कर देंगे दोस्त। विश से क्या करेंगे तो हम लोग का पूरा सेंटेंस का अर्थ निकल जाएगा, पूरा अर्थ निकल जाएगा। विश्ड that, that तो लगाना है, यहां मी है तो आई लगा देंगे, let है तो शुड लगा देंगे, आई शुड गो आउट। और इस तरह सर उर को जो भी एक्स्ट्रा वर्ड होता है उसको हम लोग नहीं लिखते, तो हम लोग जानते ही हैं। क्लियर है? मैंने बॉय ने आ, क्या बोला कि बॉय ने इच्छा की कि मुझे बाहर जाना चाहिए, मैंने बच्चे ने बाहर जाने की इच्छा जताई, ऐसे भी हम लोग बोल सकते हैं। यहां क्या बनाएंगे, लवर सेड के जगह पर विश्ड बना देंगे दोस्त, विश्ड। अब इन्वर्टेड कॉमा को दैट बना देंगे, हर है तो वहां सी बन जाएगा दोस्त, सी, और let के जगह पर शुड। देखिए let के लिए हम लोग शुड लगाए हैं, शुड रेस्ट इन पीस।
क्लियर है? प्रेमिका ने उसे शांति से आराम करने की इच्छा जताई, ऐसे भी बोल सकते हैं, और उसने इच्छा की कि उसे शांति से आराम करना चाहिए, ऐसे भी बोल सकते हैं। देखिए अर्थ बहुत तरीके से निकल सकता है, आप जितना बेहतरीन अर्थ निकाल पाए दोस्त। गॉड सेड, यहां क्या बना देंगे? गॉड विश्ड दैट, अब देखिए यहां देयर से ही बन जाएगा क्योंकि यहां पर उस तरह का कोई वर्ड नहीं है, ऑब्जेक्टिव केस और नॉमिनेटिव केस, तो यहां पर देयर से बन जाएगा, देयर शुड बी लाइट। भगवान ने प्रकाश होने की इच्छा जताई या फिर इच्छा की कि प्रकाश होना चाहिए। ठीक है, यहां क्या बनाएंगे? आई विश्ड दैट, हिम के लिए ही लगेगा, he should do what he liked, what he, अब लाइक्ड क्यों लगा दोस्त? लाइक्ड यहां लाइक्स था ना, और यहां पास्ट टेंस है, तो past tense simple present simple past में बदलेगा दोस्त। अगर यहाँ पर रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग वर्ब जो है पास्ट में रहेगा तो रिपोर्टेड स्पीच अगर सिंपल प्रेजेंट में रहेगा तो कॉरेस्पॉन्डिंग पास्ट में बदलेगा, तो सिंपल पास्ट में बदलेगा तो व्हाट ही लाइक्ड, मतलब I wish that he should do what he liked. ठीक है, ऐसा बनेगा। अगला क्या है? ही सेड, सेड के जगह हम लोग विश लगा दें दोस्त, अच्छा बन जाएगा। वी विश्ड दैट, मी है, मी कैसे बनेगा? मी का आई हो जाएगा बाबू, I should help. Second person object के हिसाब से हम लोग इसको जनरली मी बना लेते हैं, आई शुड हेल्प मी, नहीं फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के हिसाब से होगा ना भाई, तो यहां तो ही ना होगा बाबू, ही शुड हेल्प मी, ऐसे करके हम लोग बना लेंगे। उसने इच्छा जताई कि उसे मुझे मदद करनी चाहिए, मतलब उसे मुझे मदद करने की इच्छा जताई, ऐसे भी हम लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, ये क्या है? I said let him not see me. देखिए यहां नॉट लगा है तो नॉट लगा देंगे, बस कुछ करना नहीं भैया, जो लिखा बस करते जाइए। I wished that he, him है तो यहां पर क्या लगा देंगे? He should not see me. आई है, I said let him not see me, तो I wish that he, he should not का हम लोग नॉट ही लिख दिए, नॉट सी मी। क्लियर है दोस्त? तो इस तरह से हम लोग इसको बनाएंगे, सेंटेंस का अर्थ समझेंगे और उसका हिंदी करने की कोशिश करेंगे। आप लोग भी कोशिश कीजिएगा कि वाक्य का हिंदी जरूर लिखें। हम इसलिए हर वाक्य का हिंदी जरूर बोलते हैं दोस्त, ताकि आपको समझ में आए कि जब तक मान लेते हैं हिंदी भी, चूंकि हम लोग हिंदी भाषी है ना दोस्त, तो हम लोग के दिमाग में हिंदी चलता है, and then we translate all those Hindi sentences into English. तो you should know how to translate those sentences into English. इसलिए हम बार-बार हिंदी बोल देते हैं, सो दैट कि whenever that kind of sentence come to your mind, तो आप क्या करेंगे, उसका इंग्लिश कर पाएंगे इजीली। ठीक है, इसलिए हम हिंदी बता देते हैं। आप कभी-कभी बुक आप पढ़ते होंगे तो उस बुक में, अ, लिखा रहता है sentence and you won't be able to translate into Hindi, तो उस समय आपको डिफिकल्ट हो जाएगा, सेंटेंस समझ में ही नहीं आएगा कि क्या वो बोलना चाह रहा है। तो यहाँ पर आप समझ लेंगे। इसके बाद हम आपको लेट का ही अभी एक और सिखाएंगे दोस्त, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब इवन if होता है, उसका अर्थ निकलेगा इवन if का, यानी ये तीसरा पार्ट चलेगा सिर्फ लेट का ही दोस्त। अभी हम लोग आगे नहीं बढ़े हैं, लेट में ही हम लोग रुके पड़े हैं दोस्त। तो अब इन दोनों के लिए हम अलग से वीडियो बना देंगे दोस्त, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो बन रहा है, तो इन दोनों के लिए हम अलग से कर देंगे, ठीक है। या इवन if का भी अलग बना देते हैं क्योंकि बहुत लंबा बन जाएगा दोस्त, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं दोस्त, यहां तक सीख लिए हैं, लेट का हम लोग सीखेंगे अगले वीडियो में, ऑप्टेटिव और एक्सक्लेमेटरी, ये तीनों अगले वीडियो में सीख लेते हैं दोस्त, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्त।